चुनावी बीगुल बच्चुका है लगभग हर पार्टी के दिगजनेता अपने अपने उमेद्वारों को जिताने की भर्सक कोशिश वो जनता के बीच पहुंच कर निवेदन कर रहे है वाड क्रमांक 165 में समाजवादी पार्टी के उमेद्वार फिरोज मंत्री के प्रचार के लिए समाजवादी पार्टी के विधायक अबु आजमी जी पहुंचे इस बार समाजवाती पार्टी अपने सभी उमेद्वारों को जिता कर रहेगी और सेना भाजपा ने जो काम अब तक नहीं किया है उसे हमारे उमेद्वार कर दिखाएंगे ऐसा उन्होंने चन्ता को संभुदित करते हुए कहा विधायक अबु आसिम आजमी से खास पाच्चीत की है हमारे वरिष्ट समवाता ता अरुन कुमार गुपता ने देखिए ये खास रिपोर्ट सब्सक्राइब कर देखिए निदर और इमांदार कालबादी आद्मी जो उन्होंने इस सेरिये में बड़ देखिए और इंको एक्स्पेशन की तजर्बादी तो इनको यहां टिक्ट किया गए तो इनके अम लोग खोशी कर रहे हैं कर देखिए और इस बात चुछ जो आपकर दिखावे का चाहिना को अवां ब्रहम्मों आभी इसा है कि जंबादी पुर्फोड बना रहे हैं लोग तो एक तरफ तो उदो जी जो हैं जो हैं बीजेपी खलाप बोलते हैं अब अब बीजेपी के साथ साथ सुषयन असां लगे रहे हैं को हिससा कम मिला होगा तो सोतने में जाए हैं लगिए मैं इसा कम मिला होगा तो सुष्ण में जाए हैं कि दिल्ली हो दिल्ली से बिभान मंद्री हो राश्पती हो या अमेरिका से भाया हो बले ब्लक्तुरम लोगों नहीं अपने घर बुला बांदरा में और सबको हम बढ़ा के जुखा रहे हैं लाद मारी आप आप बाप के रूख के पहुशा रहे हैं अगर आप बीजेपी आ इसा परदा है कि चिल्मन से लगे बैठे हैं साफ छुटे भी नहीं और सामने आपे भी नहीं एक खरी सवाल यहां के जानता है एक सो पैसेर की फुरुद मंत्रें यहां पे चुख भुदबार है सभा से क्याना चाहिएं जन्ता से में करें निवधन करों जन्ता ने पहले है जसे लोग उतरते हैं उत्रेंगे जिए इंशार जीत होगी फिरोज भी करने करें यहां पर बुद अजयाना मैं समझता हूं इन जन्वें अपर इसे एक पार रोका भी जाया है अब वासिमाजवी सहाब का साहिक का समाजवारिक पार्टी का समझता हूं की सेरियर है अब अब आपने समाजवारिक पार्टी को लेकर कोल बहुत नहीं कर और इंशाला बाह मालिक ने चाहा है और यह से पुरोज मंध्री को निकले बस्ते उससे नहीं कोछ नहीं कोछ नहीं हुआ है जी कहना कि इस प्रिशाने हैं आज खुद आप चलकर आए हैं यहां पर हैदराब से मेंगली से अधाल मुस्लमीन जो पार्टी आई है यहां पर बहुत सारे बाते लोग कर रहे हैं और यह बले बले दावे कर रहे हैं अच्छे और पप्लिक को पचास साथ से हजराबात की पपलिक को बेखुब बनाए हो लुग और आप यहां पर आके महाराश्ट में उत् क्योंकि बहुत मांबा तो यह हमारे जो क्यांद में फेरोज मंतरी साथ है लोग जब आते हैं तो आप किसी को भी सियाथ में लाइए चाहे मंदिर का पुझा हो या अधिका पेशिमाम हो साल शे महने में उसका बामन जो है जो हो जाता तांच साल कारणार वहने के बाद में फ फेरोज मंतरी के बारे में कोई होतो लाके पेश करिए जिस तरीखे से इनके सघर काम करते हैं मेरी उनसे हुना है कि अबु आसिम आजनी के लक्षे ख़दम पर चलकर मुंबव मुंसिबल कारपरेशन में एक नाम करिए एक रईस शेक जो है 200 कारपरेटर में मुझे फाखर होता है कि जब भी रईश शेक्ता कहिंजिकर होता है तो नंबर वन मुंसिबल कारपरेटर इन मुंबव मुंसिबल कारपरेशन तो हो सकता है कि कल के दिन आप हमारे फेरोज मंतरी साथ को भी अगशिक करेंगे तो इसमिसाल बनके जाईए मैं यह नहीं बोल रहा हूँ कि आपको कल दिन हिंदुस्तान के कप्तान बनके रुश्ट खुरी करें मुसल्मानों का नाम मत बद्दान करिये बलके अबु आशिम आजमी जिस तरीके से अपने गोवन्ट को डिवलप रहे हैं उसी तरीके से तमाम जितने भी उम्मीदवार है हार और जित तो जिन्दगी में लगी भी है उतार और चड़ो तो जिन्दगी में लगी भी है अगर कोई उम्मीदवार हारता भी है तो मैं उनसे इंदुनगा कि पांच साल के लिए आप अवान के दर्वियान में रहे हैं हार और जित अल्ला के हाथ है करने के प्रसाइब करने काम किया जा रहा है देखते जनता कितनी इस पर तवजुद्दे पाती है और कितना सुनकर देती है वीडियों इसने मेहमद के साथ और उनको प्तास समय नाशनल कुरूला